अगर आप भी एक ही तरह की bhindi ki sabzi खा खा के बोर हो गए हैं तो एक बार ये मसालेदार चटपटी दही bhindi ki recipe बनाकर ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी ये लगती है और बनाने में उससे कई गुना ज़्यादा इजी।
तो हेलो एवरीवन, मैं हूं Megha और आप सभी का recipe Adda by Megha पर स्वागत है। तो चलिए फिर ज़्यादा देर नहीं करते हैं और फटाफट से आज की रेसिपी को देख लेते हैं।
तो दही bhindi बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ये 300 ग्राम bhindi ली है और bhindi को अच्छे से पानी से वॉश कर लिया था। उसके बाद इसको सूखे कपड़े से मैंने अच्छे से पोंछ लिया है ताकि bhindi में बिल्कुल भी पानी ना रहे। तो अब हम क्या करेंगे कि bhindi को काटेंगे। तो सबसे पहले हम bhindi के दोनों किनारे को काट देंगे और उसके बाद इसको एक से डेढ़ इंच के टुकड़ों में काट लेंगे। अब हम इसमें चीरा लगा लेंगे। तो सभी bhindi को हम इसी तरह से काट के और चीरा लगा के तैयार कर लेंगे। इसके बाद अब हम सब्जी की ग्रेवी बनाने के लिए दही और कुछ सूखे मसालों का पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है चार टेबलस्पून एकदम फ्रेश और ठंडा दही। दही को मैंने दो से तीन घंटे पहले फ्रिज में रख दिया था, तो ये एकदम ठंडा हो गया है। तो ठंडे दही का ही हम इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी powder, three fourth table spoon धनिया powder, three fourth tablespoon Kashmiri red chilli powder. Kashmiri red chilli powder का इस्तेमाल किया है क्योंकि इससे सब्जी में काफ़ी बढ़िया कलर आएगा और सब्जी बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी बनके तैयार नहीं होगी। आप चाहें तो ये जो लाल मिर्च पाउडर है इसकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं, जितना तीखा आप खाते हैं उतना ऐड कर दें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा टेबलस्पून जीरा पाउडर। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर देंगे अच्छे से। आप चाहें तो यहाँ पर इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो पेस्ट बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि एक पैन में लगभग दो से तीन टेबलस्पून ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद जो हमने सारी bhindi काट के रखी थी उसे ऐड कर देंगे और bhindi को हम लगभग सेवेंटी परसेंट तक लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से कुक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि bhindi हमारी काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गई है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसके बाद अब हम दोबारा से सेम पैन में लगभग दो से तीन टेबलस्पून cooking oil और ऐड करेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे एक खड़ी लाल मिर्च टुकड़े करके ऐड करेंगे, दस से बारह कड़ी पत्ते, वन फोर्थ टेबल स्पून rai, हाफ टेबल स्पून जीरा, वन एट्थ टेबल स्पून हींग और एक इस तरह से मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को अच्छे से मिक्स कर देंगे, मिला देंगे।
और जब प्याज हल्के से ट्रांसलूसेंट हो जाए, तब हम इनमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ, हाफ़ टेबल स्पून बारीक कटा हुआ अदरक और एक टेबल स्पून kasuri methi. अच्छे से मिला देंगे, मिक्स कर देंगे अच्छे से। और अब हम प्याज, अदरक, लहसुन को तब तक पकाएँगे जब तक इन पे हल्का ब्राउन कलर नहीं आ जाता। तो प्याज हमारे अच्छे से पक गए हैं, हल्का सुनहरा कलर भी आ गया है इन पे। तो अब हमने जो दही और सूखे मसालों का पेस्ट तैयार करके रखा था उसे ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम इसे लगभग तीन से चार मिनट के लिए इसी तरह से चलाते हुए पकाएँगे। इससे क्या होगा कि दही फटेगा नहीं और बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बनके तैयार होगी। वैसे हमने ग्रेवी बनाने के लिए एकदम ठंडे दही का इस्तेमाल किया है तो दही के फटने के चांसेस यहाँ पे बहुत कम हो जाते हैं, लेकिन फिर भी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दही को मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार इस तरह से रफली कटी हुई हरी मिर्च, थ्री फोर्थ ग्लास पानी। तो यहाँ पर पानी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर लें, जिस तरह की आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चाहते हैं। स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद हम तब तक इसे पकाएँगे जब तक कि पानी में उबाल नहीं आ जाता। तो यहाँ पर पानी में उबाल आ गया है, तो अब हम इसमें फ्राई की हुई भिंडी ऐड कर देंगे और इसी के साथ ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून गरम मसाला। अच्छे से मिला देंगे, मिक्स कर देंगे अच्छे से। और अब हम इस सब्जी को ढककर लगभग चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। तो बीच-बीच में सब्जी को चलाते रहें ताकि सब्जी तले से चिपके नहीं और बिल्कुल भी जले नहीं। तो चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारी सब्जी पूरी तरह से बनके तैयार है। तो एक बार हम इसे दोबारा से अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद ऐड करेंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो फ्रेंड्स, हरे धनिया को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये लीजिए, हमारी सब्जी बहुत अच्छे से बनके तैयार है। काफ़ी बढ़िया इसमें कलर आया है और यकीन मानिए खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। आप इसे रोटी, पूरी, पराठे किसी के भी साथ खाएं, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो एक बार इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसी तरह की और अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए वीडियो को लाइक कर दें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी के साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहें। Thanks for watching.